सर, आपने कहा, Sharad Pawar ने कहा था कि छह महीने में खत्म हो जाएगी एपीएमसी एक्ट। मंत्री थे, देश के सारे सीएम को चिट्ठी लिखी थी, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस के सामने मैं देश के सामने ये तमाम बातें रख रहा हूं। आपने फिर मुलायम सिंह को भी लिया, लेकिन मैं Sharad Pawar पर स्पेसिफिक सवाल पूछ रही हूं। ऐसे कई फैसले हैं आपकी सरकार के जिसका Sharad Pawar ने समर्थन किया। आपको लग रहा है इस, इस मुद्दे पर वो भी सरकार को कटघरे में खड़ा कर रहे हैं, पॉलिटिक्स कर रहे हैं Sharad Pawar?
देखिए, आज मैंने मैं Sharad Pawar एक वरिष्ठ नेता, मैं उनकी इज्जत भी की, और आप जो मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात करें, मैंने उसमें क्या कहा था, वो बहुत सम्मानीय हैं, चार पांच बार मुख्यमंत्री रहे हैं, वर्षों केंद्र में मंत्री रहे हैं, और वो सुधार के पक्षधर मैं जानता हूं। इसलिए मैंने उनका पूरा, आज भी चिट्ठियां मेरे सामने हैं जो मैंने प्रेस में प्रस्तुत किया था, और मैं बड़े पत्रकार हैं देश का, उसके इंटरव्यू में उन्होंने क्या कहा था 2005 में कि छह महीने में मंडी एक्ट खत्म होगी, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट एक्ट, और जो नहीं सुधार करेंगे उनका हम फाइनेंशियल ग्रांट बंद कर देंगे।
हम्म।
उस समय तो उनकी सरकार बिना प्रधानमंत्री के अनु, अनुमति के उन्होंने कहा होगा क्या? और जिस समय 2005 में इंटरव्यू में ये बात कह रहे हैं, आप याद करिए उनकी सरकार के साथ सारे खड़े थे जो आज विरोध कर रहे हैं। क्या कांग्रेस पार्टी, क्या टीएमसी, क्या लेफ्ट पार्टीज, क्या मुलायम सिंह यादव, क्या लालू प्रसाद की पार्टी, क्या ममता जी की पार्टी, सभी खड़े थे ना जो आज विरोध कर रहे हैं। तो वो तो इस सीमा तक जाने को तैयार थे कि अगर सरकार अपने मंडी कानूनों में सुधार नहीं करेगी तो हम आपको वित्तीय सहयोग देना बंद कर देंगे। तो वो तो इस सीमा तक चले गए थे, हमने तो ऐसा कुछ नहीं कहा है। तो फिर आज जब वो विरोध करने लगते हैं तो ये हमें आश्चर्य लगता है कि कहीं ना कहीं तो राजनीति में एक नैतिकता होनी चाहिए, एक स्टैंड होना चाहिए। और ये बड़े सवाल मैं कहूंगा क्योंकि आपका चैनल देश भर में देखा जाता है, हमारे किसानों को नए विकास के अवसर मिलने चाहिए कि नहीं मिलने चाहिए, हमारे किसानों की आमदनी बढ़नी चाहिए कि नहीं बढ़नी चाहिए, या वही मंडी, वही कुछ बिचौलियों की जकड़न, वही जब वो कहेगा तो वही पौध लगाएंगे जो वो चाहेगा, क्या ऐसे ही करना है? ये है बड़े सवाल। और और देखिए, हमने आज एक बात और विस्तार से कहा, लगभग लाखों लोगों से कंसल्टेशन हुआ है, डिजिटली हुआ बिकॉज कोविड के कारण। कई दर्जनों कमेटियों ने रिपोर्ट किया। आपको याद करिए कि जब हम लोग इस कानून को लेकर के आए थे तो स्वामीनाथन जी से सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा all these are step in the right direction. तो ये तो वर्षों से चल रहा है। और आप जान लीजिए, भारत का किसान नरेंद्र मोदी जी पर विश्वास करता है और हमारी सरकार पर विश्वास करता है, इसलिए हम जीतते हैं, बार बार जीतते हैं। और उनको लगता है।
मोद
और देखिए एक बात और, एक, एक मिनट में और बता दूं, सिर्फ यही काम नहीं किया हमने, देश में 10 करोड़ किसानों के अकाउंट में लगभग 1 लाख करोड़ रुपया भेजा है कि नहीं भेजा, अभी तक भेज रहे हैं।
जी।
दो हज़ार रुपया एवरी थ्री मंथ्स, छह हज़ार रुपया, ताकि वो बीज ले, बाकी ले। ये सीधा उनको किया कि नहीं किया है? किसानों के लिए फ़सल बीमा योजना आई है कि नहीं आई है? किसानों का मानधन का कार्यक्रम हमने किया है कि नहीं किया है? तो सिर्फ़ यही नहीं, कानून नहीं, किसान स्वावलंबी बने, इसके लिए हम लाखों करोड़ उनके अकाउंट में भी भेज रहे हैं, ये भी किसान देख रहा है। तो हमारी नीयत बहुत साफ़ है, ये हम कहना
ठीक है, आप मोदी विरोध का मौका देख रहा है इसमें विपक्ष, ये आरोप लगाया है आपने।
जी, मुझे इसका जवाब अच्छा किया आपने सवाल किया। राजनीति में आप अपना स्वार्थ रखिए, इस पर मेरी कोई आपत्ति नहीं है।